शेर दिख रहे हैं और फाइल दिख रहे हैं सबनों इस दिख रहे हैं सब्सक्राइब कर दें आपका तो यह रहा पॉलिटी एंड गवर्नेस टॉपिक दे विच सब्सक्राइब बेसिक स्ट्रक्चर होना केस वन अंदर बारती केस नों 50 यह कंप्लीट हो गया है तो इस करके बेसिक स्ट्रक्चर इना ने थोड़ा थोड़ा दास्ता है तो दीजार समाव दे वरी इंपॉरंट केस तो तो देख ले ही फाइल दे विचा सारे केस नो एक वारी जरूर को थू करना है आपका तो अल्टिमेटली केस वन अंदर भारती के 72 दे विच आया उस तो पहला यह गया है और कुछ बेसिक स्ट्रक्चर था मुद्धा प्रिंसिपल है गया है यह अपना प्रियम्बल दे वेट चीजा लिखिएंगे हैं और सारा बेसिक स्ट्चर्चर की है गया यह तो नूमर्द शायद ना पूच्छन कोशन मदर पुछ भी साकते है और इसी आप्शन काट के देख साथ देंगे की हो सागदा है देवे सिगनिफिकेंस और आर्टिकल 368 तो नो पता है फ्रेपरेशन देवे तो नहों पता होगे पता होना चाहिए था बहुत ही इनो फेमस केसिस है गया है तो यह जुरूर दे भी हो नाइन शेडियूल अगर आपकर देखिए तो यह पहला शेडियूल सी का जिड़ा आफ्टर दे कॉंस्टिटूशन आया सी इंट्रीउस किता गया सी और दे विच यू नो के इनिशल यह आया सी का फॉर दे पर यह पता होना चाही रहा है कि 31ABC के में एक्सेप्शिंज है फंडामेंटर राइट्स नू लेगे तो वो सारी चीज़ा पता होने चाहिए हैं उन्हें रिसेंटली असाम्ते और नाचल प्रदेश दे विच एक अग्रिमेंट हो गया कि उनना ने अपना 10 साल तो चलदा होया इंट्रject बौर्डर देश्पूट जिड़ा है solve कर लिया तो बौर्डर देश्पूट आपने देश बहूत सीड्स दे which exist कर था तो इस मैप देभिच तुसरी जूरूर देखने है सारे बौर्डर देश्पूट्स नो ठीक है जब हर्याना सब्सक्राइब काउंसिल दी चर्चा कितनी गई है जो कि सब्सक्राइब काउंसिल तो नों पता यह 263 आर्टिकल आपने देश्टे कॉंसिटूशन दा जूब देख लियो फिरा डेमोक्रेटिक डिसेंटलाइजेशन हैना 30th anniversary आई है तो इसको सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंट देख लिए तो नों डिस्कॉलिफाइब करन दी जडी है लोग चल रही है तो डिस्कॉलिफाइब के में होगा सारी कंडिशन दे रखी है आटिकल 102 है ऑफिस और प्रॉफिट सारी चीजा है तो सी कित्ते हैं डिफेमेशन की हुंदा है दो टाइप डिफेमेशन होंदे क्रेमिनल से वल एन एन अल्टिमेटली एडिफेमेशन जडिया है आई पीसी दे सेक्शन 499 दे विच म कित्ते गए से कि अगर कोई MPM में लेकर रिमूब कर देता जाओगा और बड़ा पुराना एक्ट मलब दोदा तेरा चौदा देविचे जज्जमेंट आई सी गवर्मेंट ती पर नेक्स चार्ज नाशनल पार्टी स्टेटर्स ने रिसेंटल पार्टी स्टेटर्स पाया ग नेक्स पार्टी डिक्लेयर हुंदा है तो आहां कुछ रीजन्स है गया तो जुरूर एक वारी गोत्रू करना है मैं कट्टो कटनी तद शे सब्सक्राइब तो इन्हों एक वारी जुरूर गोत्रू कर लिए बेनिफिट्स की उन्दे ने नाशनल पार्टी देवी तुसे ए पिर हुने पिछे जी केस आया अनुप बरणवाल वर्सेस उनिन ऑफ इंडिया एक केस दा नाम याद कर लो बिगाउस कोश्चन नहीं कुछ लन दे कई वारी केस कि सीव दे रिगार्टिंग है ते विच रिसेंटी सुप्रीम कोट ने कहा है कि एलेक्शन कमिशनर दे चीफ आटिकल 324 जड़ा है ओहो कितना किते आप आनो इलेक्शन कमिशन नुव एंपावर करन दा तो पैनल बाकी भी दे रख्या बड़ा अच्छी गाल है कि इत्थे तोनों सारे पैनल इस विच सेलेक्शन प्रोसेसस दे रख्या तो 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 यह नों जिरूर एक परी गो होएगा तो जिनने भी एह सारी यहां जनली यही सारे मेंबर्स होते है फिर क्रिमिनल इंडेक्टमेंट प्रेजेंट इन यूएस उन्हें डॉनल्ड ट्रॉम्प जड़ा है तो नों पता होदे खिलाफ केस दर जो है सिगा कोई रेप केस सीन बंदा सी थे खिलाफ पहला इम्मुनिटी हुंदी है और डेफिनेटल इम्मुनिटी और प्रेजिजेंट ऑफ युनाइटेट सेट इंडिया नहीं है तो लोगपाल वैक इन देडे देवे जो तो केजरी वाल मतलब चलांदा सी के मूव्मेंट चलांदा सी हो दो है आक्ट पास किता गया सी का सेट सरकारा देविच लोग युक्ता होंगे सेंटर देविच लोगपाल होंगे इंडिया यूएन करप्शन दा है नो कन्वेंशन दा मेंबर रहा है और डेफिनेटली ओस करके इंडिया देविच एदा ओमबट्समें आना बहुत जरूरी है गया उन्हें देविच जूरि सब्सक्राइब देविच लोगपाल देखना है कि अल्मोस एट मेंबर्स होने चाहिए और फिफ्टी परसेंट रोदेविच जुडिशल मेंबर्स होंगे रेजरवेशन वी एक्जिस्ट करूगी एंड अल्टिमेटली कि मेंट्मेंट्मेंट्मेंट होगा लोगपाल देख है ना तो सेलेक्शन कमिटी जडिया हो और दी रिकोमेंटेशन से पेसे प्रेसिटेंट करूगा तो सेलेक्शन कमिशी कमिटी देविच आपने को लिए वान तू थी फॉर और फाइव मेंबर्स होंगे स्पीकर भी होगा जुरेस्ट होगा चीर जेस्टेस होगा लीडर इंटरनेशन रिलेशन्स अपना हर्ट हो रहे हैं तो फिर उस केस देविच प्राइम मिनिस्टर देगेंस्ट जड़े चार्जेस नों नहीं लिस्ट किता जाओगा इवन आम फोर्स जड़ी हैं जड़ी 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 है देयर आर ऑल्सो एक्सेप्शन से इस्ट गवर् जड़ी जड़ा है तो उड़ी ऑडर्शन पासके उड़ी जड़ी है तो इंकम टाक्स डेपार्टमेंट कई वारी और कर देंद के तो टैक्स पर वह यह वो तो उल्टिमेटली तुसी कित्वे जाके केस वाइल का सकते हो तो उड़ी उन जीएस टैट लेके आ रहे हैं और फाइनली यह जीएस टैट दी जीएस टैट दी जीएस टी कांसल मीटिंग देविच इनर ने डिसकस के ता सी मैं दस्यासी लिटिगेशन वार्दी जा रही है एंड यह इस करके आप अनु एक स्पेशल ट्राइबनल बना दिल्ली देविच प्रिंसिबल बेंच लोकेटेड होगा और सारी स्टेट जीएस टेट बेंच आ जुगा जितने जाके तुसी अपना पास सकते हो और फाइनली स्टेट बेंच देविच डिफरेंस ऑफ ओपिनियन देविच की होगा वो सारी चीजा दे रखी है एक वरी ज सर्विच देनी हों दिया है लेकिन उन प्राइवेट सेक्टर नों भी कह दे रिता गया कि तुसी और अधार उथेंटिकेशन देविच जा सकते हों तो दैट इस अगोड न्यूस क्योंकि एधार एक देविच नेबल करता है कि एवन यह ना मतलब तुसी ऑथेंटिकेशन नेबल कर सकते हों आफ्टर अफ्रूवल तो एट प्रेजेंट ओली मुनिस्ट्री देपार्टमेंट्स और लाउट कू टेग अधार और अथेंटिकेशन ठीकेशन तो यह बड़ा इंपॉर्टन हो जाता है फिर अधार पेमेंट बेस पेमेंट सिस्टम जिड़ा है यह दे अधे इस आई टी एक्ट विच रूजे रहें तो आइटी एक्ट जिड़ा है दो हजार चाया सीगा परेदी अमेंडमेंट सुन्हें गई हैं उन्हें रिसेंटली दो हजार एक्टी रूल्स आई पक्तिर नियुक्त नूब्ड करना पुरा प्रसेस शुरू किता गया है तो डू डिलिजेंस होगी और इंटरमीडियरीज नूब क्या जाओगा कि तुसी वी इंफॉर्म वन्ला तो नूबी इंफॉर्म किता जाओगे ना नमें रूल्स वारे एंड कुछ कॉंटैक्ट परसंस आगे तो इदादियां कुछ कुछ चीजां जडियां है दे विच देख इन अप्लाई करना पाएगा तो इस इस अबाउट प्री ओनलाइन थिंग फिर कुछ और इंपॉर्टन न्यूज सिन्मेट्रोग्राफिक एक बिल 2023 उन्तों पता है कि इंडिया जडियां फिल्मां हों ती है ना उनना फिल्मां नो इदा करके सर्टिफिकेशन जित्ता जान सर्टिफिकेशन जो है वो देखने को मिलेंगी अभी और अगर आप देखे तो इसमें कुछ फिल्म के में आप रिड्यूस करिए इंटरनेट दे उपर जिडियां मूव करती रहेंदे टेलेग्राम चैनल दे चलती रहेंदी है उनना आपके में खतम करिए उस आइडिया न एरिया बड़ा ही प्रिस्टीन एंवार्मेंट एंड उस प्रस्पेक्टिव ना बना रहे है मोदी तो लेकिन लोकल पूपीपल ने और नों अगेस्ट जड़ा है कैसी नहीं देवागे उन लेट सी के कि में इस पूरे केस नो किता जांदा है जारखन ने ना एक आप पोर् एक पास किता गया सीगा 2021 देवेच जिदेवेच इना ने क्या सी के प्राइवेट सेक्टर देवेच 75 परसेंट जार्खंट लई जार्खंट दे लोकां ली होन गया तो यह सान ओड़ा ने कर लिया तो अल्टिमेटली के लोकल लोका नू मदलर नौक नहीं जानगे रादर इंप्लिमेंटेट दिफरेंट डिफरेंट केसे देविच सेम जज्जमेंट साहिया महीं है तो जैस्ट गो थूट्रू थेम वन बड़ा इंपॉर्टन कमिशन है रिलीजियस टे लिंग्विस्टिक मनराटी जे उपर फिर आप पिछे जे तो नहीं पता कि आपने जड़े चीफ मिनिस्टर है कि दिल्ली दे ठीक है डेप्टी जीफ मिनिस्टर मनीश सोडिया उन्हाने किया है कि मेरे राइट है आर्टिकल ट्वेटी प्लॉस्टी अंडर सेल्फ इंक्रिमिनेशन देगेंस मतलब मैं अपने खिलाव कुछ जो है हो नहीं करूँगा विटने पता ही उन्दा है डिफॉल्ट बेल बेसिकली की उन्दा है जिवें सपोस करो कि पुलिस ने तो नूँ फड़या ठीक है एंड पुलिस नूँ कोट ने क्या कि तूब इंवेस्टिकेशन करके दास के जो तूब तूब ताइम पिरिएड अगर वोस टाइम पिरिएड ने वेच ओह तो इन्वेस्टिकेशन कंप्लीट नहीं करता पुलिस तो टोड़े को लिए डिफॉल्ट बेल एक्ससाइज करना एक राइट हुंदा है यानि कि तो नूट बाइड डिफॉल्ट ही बेल मिल जोगी तो कि तोड़े खिलाफ केस बढ़े ही नहीं है तो थोड़ा जल्दी करा प्रिजनर्स नूँ सपोर्ट करन दी कि मिनिस्ट्री अफोम अपेर्स ने स्कीम चलाती है कैट की चीज़ा है कैट तो नों पता है या जड़ा 323 आर्टिकल है ना एस आर्टिकल दे अंडर एटे बी तो आर्टिकल है है बी एस फॉर ओल अदर ट्राइबनल्स इन इंडिया सारे अपने सेंटर गवर्मेंट दे इंप्लॉई आगे या सेट गवर्मेंट देंप्लॉई ना दे कोई डिस्प्यूट हों दिया है विगाॉज सारी चीज़ा है दे विच अप्लिकेबल आजनी है फिर आम फोर्स प्राइबनल ए इननने रिसेंटली मतलब कुछ आक्ट है ग्लीच फॉनदा है प्राइबनशरी एस्टॉपल लिए ना कॉंट्राक्ट लॉद कुछ फॉनदा हाँ जी तानिया आपने पड़ा होगा बैटा कंट्राक्ट लॉव यह होता ही है तो इसमें ना कुछ होगा यार इसमें यही है कि यार अगर तुम अग्रिमेंट अलड़ी कर लेते हो ना तो तुम बैक आउट नहीं कर सकते ठीक है तो इस ताइब का कुछ है तो दो लोगों में उसके बाद तुम वापस नहीं हो सकते अगर कोई नो कुछ ऐसा है इंपॉर्टन नहीं है लौ बैक्राउंड वाले लोग का लिए जादा इंपॉर्टन है और कई वारी के उन्दा ना कोई बंदा मर जंद है ना तो ओधे अग्गे बच्चे नूँ नौकरी मिल जंदी है इन्हों कंपैशनेट अपॉइंट्मेंट केंदे है ठीक है ना सो अगर कोई लेट से कई से डेथ होगी तो ओधे मुंडे नू या ओधे कुड़ी नौकरी म नहीं है तो आप यह क्लेम नहीं कर सकते जाके के मुझे कंपैशनेट अपॉइंटमेंट के अंदर मुझे यह मिले ठीक है जो है यह डिस्क्रीशन है ऑन दी एच्चोडी हैड़ देपार्टमेंट और मनिस्ट्री इंचार्ज के वह वह करेगा कि इसको कंपैशनेट बार ले लोग इंडिया देविच फॉरंड लॉफर्म इंडिया चुना आज नहीं हैं बार काउंसल आफ इंडिया ने अलाओ करता है यह नहीं कुछ खास लगया कंजूमर डिस्प्यूट एवी तुसी चाड़ दो फिर आहा नैशनल जैनरिक डॉकुमेंट रिजिस्ट्रे ओदे विच फॉर्टीन डिजिट इंटिफिकेशन नंबर देता जाओगा लैंड पार्सल नो बेसिकली जमीन दे नंबर लगण गे एंड पूरे इंडिया दे विच हरे एक जमीन दे नंबर होगा जिड़ा के यूपिन होगा तो यूपिन जिड़ा है और सीज़ देगार नागपूर रेजलूशन हाँ जी वाट इस नागपूर रेजलूशन यह कुछ नहीं है यार सर्विस दिलिवरी गवर्नेंस ठेक है बस आनों आई याद करना गवर्नेंस रिकार्टेंग कुछ ना कोछ चेंजी सागी है ओल इंडिया सर्वेस रूल्स दे विच कुछ कर देंगे किन अच्छा कर दे कोई है 10 सेक्टर दे उपर रैंकिंग हुं दिया एंड गॉर्नेंस नॉलिज सेंटर एवी डार प्ले के अंद है एंड सम्मिट फॉर डेमोक्रेसी दे विच इलेक्शन कमिशन आफ इंडिया ने हॉइस्ट किती है डेमोक्रेसी समिट ठीक है तो फोड़ फोड़ा जाद कर लेना चलो जी लेट्स गो टो इंट्रनेश्ट रिलेशन इंडिया बुटान रिलेशन दे उपर अन्यसर इंडिया रिलेशन दे विच दोसी देखो कि होने रिसेंटली किंग आफ बुटान ने इंडिया नो विजर्ट किता है अलोकेशन है बुटान दी अब बुटान दा डोक्लाम ब्लैट्टू है नतुला पास बिलकुल कोल है याद रखने है चाइना इंडिया और दिस दे चिकन पूरा सिस्टम बन गया फेरा जपान दी एक रिसर्च और्गनाइज़ेशन है ट्रुक रहें उन्हों इंडिया नेट्वर्ग नालवी कनेक्ट कर लिया एंड डेफिनेटी फिर हाइड्रो प्रजेक्शन सेक्यूरिटी लई वी कुछ ना कुछ इनिशेटिस किते गए है त तो उन्हों पता है लेटिन अमेरिका किते है गया तो जिमें अपना नौर्स अमेरिका हो गया तो अपने एक्स्टेनल अफेर मिनिस्टर एस जैशंकर जिड़ा होने चार लेटिन अमेरिकन कंट्रीज नो विजट करके आई है तो पेनामा, गुएना, कॉलंबिया ते डॉमिनिकियन रिपॉब्लिक ठीक है तो एक पहले फॉरंड मिनिस्टर होया है जिनना ने इना कंट्रीज नो विजट किता है करेबियन कमिनिटी है यह कॉमन मार्केट है करेबियन कमट्रीज ना कॉमन मार्केट है वो दे नाल भी इंडिया दा कोचेर होया है significance की है गुवाना दे विच की है पिनामा अच की है कोलंबिया अच की है तो यह सारी चीज़ां एक वरी तो सी देख लियो गुवाना is home world largest oil reserves पिनामा is definitely इंडिया's gateway to Latin America क्योंकि पिनामा के नाल बड़ा important है गया इंडिया पैसिफिक ओशन इनिशेटिव 2009 उन्हीं देविच इंडिया ने लौंच किता से गा सागर इनिशेटिव इंडिया दा बड़ा important इनिशेटिव है जिदे विच तो नहीं पता कि जिनावी इंडिया नोशन दे विच कंट्री रगी है उनना नाल इंडिया इनना याद करना है दोहा पुलिटिकल डेकलरेशन होई है तो नोशन ने पुछलन के कि दोहा पुलिटिकल डेकलरेशन जड़ी है वह सब्सक्राइब करना है जो कि रिमूव कर देता जानदा है लीज डेवलोप कंट्री से विच हो आ सारे लीज डेवलोप कंट्रीज डाइडेंटिफिकेशन क्राइटीरिया वह एक बार ही देख लियो एक ता जी एनना इपर एकनामिकल यह वल्नरेबिलिटी इंडेक्स होंता है एंडेनों कॉन जो है डिफाइन करता है यह लडी सी कंट्री है यह शिगाई कॉर्परेशन और्गनाइजेशन दी समिट गोवा देविच होई है रिसेंटली एंड इंडिया ने सिक्योर दा कॉंसेप्ट फ्लोड के तै इस नाइडिया इलाबॉरेटेट एकन चाइना दे विच होई सेगी किंग डाउ देविच मलें सिक्योर दा कॉंसेप्ट फोडों इंट्रीउस किता सिगा लेकिन गोवा देविच इन्हों मलें दुबारा दो इलाबरेट किता है तो सिक्योर देख लियो घी है गया ना और कहानी सारी दे सारी यू एन दा स्टैटिस्टिकल कमिशन दा इंडिया हुन मेंबर बन गया है इस तो अलावा यह है गई यूनाइटेड नेशन पर्मनेंट फोरम ऑन इंडीजीनियस इशूस तो इदा कोई सेशन होया है एकनॉमिक एंड सोशल कांसल दा एडवाईजरी ब एनग लीगल नुट इंड दर आपजयक्टिव की वगा आपजेक्टेटिव दोनों देशनरेच लीगल ट्रीटीरी यह को इंडरी पर्सपेक्टिव नाल थो एक ऑर्गिनसेशन है बहुत इंपॉर्टनेंट है की इह बैंडिंग कॉंफरेंस देविच इनों इस्टैबिश किता गया सी का जो नॉन अलाइनमेंट एंड इंडिया इस डेफिनेटली अब मेंबर आप इड तो इको वास रीजनल ग्रोप है वेस्ट एफरिकन स्टेट दा तो तुन्हों पता है जिमें है ना अफरिका दे दो हिससे है वेस्ट एंड इस लिटा वेस्ट एफरिका स्टेट इकनोमिक रीजन है तो इको वास बड़ा इंपोर्टन है था है एड़कोर्ट नाइजीरिया दे वेच है यूरपेन फ्रीट्रेड एस्सेशिएशन ए सारी ना उनकी रीजिनल और्गनाइजेशन दे नाम लिते जा रहे है ठीक है तो तुसी कर्फ्यूज नहीं हो ना जिव यूके भी मेंबर बन गया इंडिया इस नॉट अमेंबर ऑफ इस फिनलेंड ने जॉइन कर ले याद करो मैं जो उने पिछ्छे जी नैटो करा रहा है सी मैं तुम दास्रें सीगा कि नैटो दे विच दो मेंबर्स हले जॉइन करन दी तदार चाह गया है एना तो दे आर से क्युरिटी ट्विटी ऑर्गनाइजेशन है और यह और इंडिया ने स्टाट किता है तो बड़ा इंट्रस्टिंग है इंडिया श्रिलंका दे माल दीज और मॉरशियस में भी इन्हों जोइन कर ले है सब्सक्राइब करने तो याद रखना है एक कोशन आंदे पूरे पूरे चांसे है कि कॉलंबो सेक्यूरिटी कॉन क्लेव दे मेंबर्स कौन कौन है इंडिया क्रिलंका माल्दी और मॉरिश्यस मॉरिश्यस दे लेटर तो जॉइन डेफिनेटली टेबल टॉप एक्सराइज इस दे विच तो ओदे विच पुछ ऐसी डायलोग की होंता है एक बेसिकल राइसे ना हिल्स तो नो बताई यह जिते इंडियन गवर्मेंट बैठती है वो सारा पार्लेमेंट हाउस है वो उत्य अब्सर्वर सर्च फांडेशन करके और और इस आए और एफ इसाइज और न मार्ण दाट इनए प्रचाइब ना टायलोग मढशीक लिए चाहिए घ्यान मेनू ना टिसीर यह जायस यह जाएज नाप चाहिए जायस अनुद्द्द मनु पता है मीडर थेक है तो चुल एक अएज फेशत को तुकर लिए मियांगा या थे तो नो पताँ सुडान विच् बड़ी प्रॉब्लम चाल रही सिगी तो सुडान देवी जो सिवल वार इंडिया ने ऑपरेशन कावेरी लॉंच केता है तो याद करो आपा जो तो इंटरनेशन रिलेशन पहला किते सिगे ओपरेशन मदद ऑपरेशन दोस्त तो सारे ऑपरेशन इक वारी जुरूर गोत्रू वैसे दा देखो एक वारी गोत्रू कर ला करो जो पेपर देवी जानने हो जो आंसर कडने पेंदे तो दुमाग अपने अप्चलन लागे आता है ठीक है इसमें क्या आंसर हो सकता है एक वारी देख्या होए ना मैं तो नो एक चीज आजा है बहुत अच्छी गल दाज़ा पेपर नेड़े आ रहा है चीज नो एक वारी देख लो ना ता आंसर निकल जानता है याद करें या ना करो लेकिन एक वारी देख्या होए ना उसनों ता आंसर निकल दे चांसे बाज जानते है तो जी आपा देखी लिया हुन आपरेशन का वेरी तो सुडान वाला मौहन लाइन तो अल्टिमेटली यह वी तुसी देख लिए हो ठीक है मैं मौहन लाइन दा कॉंसेप पिर रिसेंटल इंडिया सेंटल एशिया जॉइंट वकिंग ग्रोप ऑन अफगानिस्तान इंडिया सेंटल एशिया दी कंट्रीज ने कठ्टिया ने मिलके कुछ अफगा सब्सक्राइब यूके थे आज सारी यह जडिया स्कंटीनेविन कंट्रीज एंड डेफिनेटी डेनमार्क हो गया इदे विचा सारा जड़ा अशी है पूरी पूरी इस इस दे नौर्सी जॉगर्फी बिल्कुल विए और होने चाहिए निचे आपने को लिए फ्रांस बेल् इपर आप रिडियमेंट हो गया गुट फ्राइडे अगरिमेंट हो गया ठीक है इस दो अग्रिमेंट यह ना इस आइरलेंड एडिए तो बेसिकली ब्रेक्जिट तो बाद मतलब आइरलेंड ना यूके दे की रिलेशन्स होनगे ओदे लिए कुई नमा अग्रिमेंट गुट फ्राइडे अग्रिमेंट एह यूएस दे प्रेजिडेंट ने विजट किता होने रिसेंटली 25th anniversary होई है तो मैं तो याद अगर मैं तुन दसना था नदन आइलेंड जड़ा सीगा ना ओर यूके देना लड़दा सीगा और इंडिया दा कश्मीर लड़दा ना उस यूएस ने ब्रोकर किता सीगा तो याद रखना है दोनों ही विंसर दे गुट फ्राइडे अग्रिमेंट इस रिस्पेक्ट टू आइलेंड ऑपरेशन इंटर फ्लेक्स ए यूके ने उनने यूक्रेन नों सपोर्ट किती है और अगेस्ट रश्या स्टॉक हम अग्रिमेंट अग्रिमेंट बेसिकली मदलब स्टॉकण अग्रिमेंट हुआ सीगा जिस न न ने कुछ इदा मिलिस्टेर्य ने एक्स्चेंज करीए तो इस ताइब ने चीजए देखकर हुए यमनर्द फिज़ता कॉन्प्रेक्ट चाहले नो ओधे विच विच एग्रिमेंट है तो ऊप इंटरेत रिस लेकिता है में चाहिना रैश्या ने अन्हीं किता है लीगर्टर्लीख नहीं हता है क्योंकि इंटरीवें पद्धमिए इंडीय कंट्रोल करन इंडिया नहीं साइन नहीं किता कर दो दुनिया देविच प्रमोट करना से पैसे बाए जान दे इंडिया ने कुछ इनने पैसे दिते हैं इननों कॉफी है एंदनने क्रियेट किता सी बैक इंड़े इनने कोषड़े शोथ में व्यक्ते बंगलादेश नाल इंडिया पाइपलाइन बना रहे है ठीक है आई वी फप इननों केन यह लोगा तेरा विंगल इंडूर्ट इनिशेटिव टिर वेंडव को पते हैं रिम्टर कुछ च्छ लोगाा चाहिए निदेव चाहिए चाहिए ब जी अपने अब कर लिए एश्या इनिशेटिव इंडिया बेसिकली बाली दे विच इंडोनेश्या दे विच इनिशेटिव होगी तो इस चीज दे ऊपर एपूरा इनिशेटिव जड़ा है लॉंच किता गया है पोर इस तो बाज अगर विचापा देखें ब्युकरेस्ट नाइन इक कवर कर लो तुसी ठीक है इन नाइन नेटो कंट्रीज इस्टन युरॉप देवे चड़े युएस दम यह ना युएस लेड मिलिटरी अलाइन्स बान गया सीगा सो ए नाइन इस्टन युरॉपियन कंट किता जा रहे है क्रॉस रुष्या बाइद वैगनर ग्रोफ प्राइवेट रुष्यन मिलिटरी ऑगनाइजेशन है ठीक है बड़ा सही है मस्नरी रहे बेसिकली था एंड डेफिनेटली होते जड़े प्रिजनर्स उंदे होना नो रिक्लूट करी है अलाज नेट्फिक्स दी यूएस एनु मतलब एनु अगेंस चाहिना जड़ा है उन्हें आफदा एक इनिशेटिव लॉंच का था कि ग्लोबल सेक्रेटी इनिशेटिव होना चाहिए पूरी दुनिया ही इनिशेटिव राधर देन गोइंग इनिशेटिव एक्रॉस दे वर्ल्ड तो एदे उपर इन मैंटलीं कॉनेंशनने मैच च्बिसींग ब्रेंशेटिव एक लगव मेशन सफिक्सिष्टिव लुबहु उपर है और भी आचाहिए क्वेंशन जान्ड गोगा इस सेफटी आसेस्मेंट ब्रोग्राम पत्ते पेडरल एडियशेटिव स्यूट्क ते प्रोग्राम है यूश तो प्लेसेज न्यूज जे विच ठीक है जिस गो थू करना आप मेक्सिको मेक्सिको तो नो पता कित्व है गए ना स्वीडन इक विच आ गया जॉडन इधी कैपिटल अमान तो इस डेड़ सी है जॉडन बिलकुल नाल है तो नो पता इस्राइल दे बिलकुल नाल है जॉडन सी जॉडन रिवर है वह वेस्ट बैंक इस्राइलन लगता है राइट सो रुमाइनिया कैपिटल व्युकारेस्ट अड देन यूफ नाव तू स्पेन ता सबनों पता ही है उजबेकिस्तान भी सबनों पता ही है जडिया है सारी थान से गी है डिफेंस एक्सराइज यहां मैंनों इलादा कोशन आओगा बस इक वाई जस देख रो स्लाइनेक से शिरलंका नाली है ना सिंगापूर नाल बोल्ड कुरुक्षेत्र होई है शिन्यू माहितरी जपान नाल होई है कोप इंडिया इंडिया यूएस यूके नाल होई है बड़ा रटा अला काम है थो बेटा सारे याने अगर आपका आल करते हैं तो डिरेक्ट बैनेफिट ट्रांसफर है ना तो ए इंडिया ने एक सेटेंट इस लिए या गाइस एक सेटेंट खरो एक कैमरा लिए या आइम और विजिबल नो ट्रांफर डिरेक्ट त्रॉक्ट बैनेफिट ट्रांसफर इमेंड एनागो से पहला की फ्रह दिवेक्ट करने लाग गया से इंडिया तो में स्यारप्टकर्टमेंट्यू जिते करके। तो दोजार तेरा देविच इंडिया ने डिरेक्ट बेनेफिट ट्रांसर स्टार्ट किता तो रिसेंटली इंडिया ने जड़ा बचा लेया है तो अधार सीड़ेंट बैंक अकाउंट से जड़ा पैसा जा रहे है वह सारा देविचे मदले हैं किती है एंडिमेटली केटेगरी स्की एक ट्रांसर भी हो रहे है काइन प्रांसर यह दुन नों ही हो रहे है कुछ देख लेने हिंदू रेट अफ ग्रोथ तो पहला इंडिया दा रेट आफ ग्रोव उन्दा सी ओप बहुत ही कट सीगा साथ तिन चार पर संट यह पाइन प्रोव कर देवाय लिए विच इस वेरी रॉंग पॉर इंडिया वाज इंडिया वह देवल्पिंग एकॉनमी नड़ेश्ट फो एक बहुत बड़ली प्रोबिम सेगी और इस ग्रोथ एंडिया लिए अट रेट फ्रोव एंडिया थी विज्व एं बिलीव करना इप्रेट इस तो ना बहुत है इस इस वे इस पर लाइन इंडिया अगया तो इकनॉमिक रिसेशन थो बार दो इंडिया रिक्वर का रहा है लेकिन रिकावरी देविचे देखते नों मिल दा है कि कुछ सेक्टर्स तह बहुत बढ़ने ग्रों कर रहे हैं लेकिन कुछ सेक्टर दा बहुत बुरा हाल है और निचे जा रहे है हले भी जा रहे निचे तो एक था के बंदा जा रहे है तो देख रहे हो तो देरा सेक्टर विचा दूइंग वेल और सेक्टर विचा नॉट दूइंग वेल कम कर रहे है पोस्ट कोवेड टेक्न तैक्स पाए गए इंकम टैक्स डिपार्टमेंट वल्लो था कि टाक्स बेस बेसे बात तो बात नमबर आप लोग टैक्स ने नों टैक्स बेस कहें दे एंड डिरेक्ट टैक्स प्रोग्रेसिट था मतलब पता हिए था इतने कुछ डेटा है जो तो पेफ़र चाह सकता है वो डेटा दुसी जरूर देखना है सब तो पहला तो दुसी देखो टैक्स प्रोफाइल ली कंपोजिशन जो मैंना रही सब्सक्राइब ज्याला टैक्स इकट्था गिता गया तो इस तो बाद आयाना है कॉर्पेरेट इंक चाल रहे है दुन्हा देखो टिसिक्जिशं ने एक टैक्स और टैक्स गोड है और ऑट गाई गाट एग्ट इज्टीप रेश्यों गैरा पॉर्ट साथ पर सेंट इन जडिपी रेशों होगी ग्यारा पॉइन वेरी हाइफ याई अल्टिमेटली विज्टीट लेस लेस सॉ नाट हाय बेरी लेस्ट जोगी 55-3 परसेंट होनी चाहिए है और एक इंडिया फिर अटाक्स ज़ादा है लेकिन टाक्स क्लेक्शन ज़ादा है लेकिन टाक्स कलेक्शन चाहिए अट सुन to you know how the tax is increasing or decreasing as compared to the GDP growth and everything about that फिर अपुछ नवे पीचर जिड़े आड किते गई है जिस्टन आल अपने कनेक्ट करता है कुछ ए मनु इन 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 लग गया तो इसी जस्ट गोड लिए के सुप्रीम कोड ने कूप्लीटिट असेस्मेंट सुर्य ओपन करना निकाल कितनी गई है वह जज्ज्मेंट आई है कि जिदे वीचे नहीं कैनाट री ओपन दे कंप्लीट असेस्मेंट सुप्रीमेटिंग इंडा टेरीर अट इन सर्च एंच्छ इन सीजर अपरेशिंस तो सबोज करो कि तोटीए क्लियर होगी तो रिटर्ण डागया उजह तो तो अनुव रिफ़ंड भी आ गया असेस्मेंट ने रिफ़ंड पेज था तो उस्तों बाद उन्हा डेपार्ट्मेंट क्यों मतला री ओपन करें यह सेस्मेंट है ना सो उज्जेटे सुप्रीम को ने जज्ज्मेंट पास करती क रियोपन नहीं का सागते अंटिल कोई सर्च ऑपरेशन किता गया और उस ऑपरेशन देवेच को यह जा मटीरियल अनर्थ किता गया जिड़ा के बहुत ही खतरनाग मटीरियल जीगा सो यह बड़ा जरूरी है कि प्रूफ करना पाएगा ओनली देन तोडे असेस्मेंट नो रियोपन किता जाओगा तो इस वेरी गोट बिकॉस आर्बिटरी रिएसेस्मेंट बाइशन किता सीगा तो विच उन्दा की है कोई कंपनी है और दो डिविजन एक कोई कंपनी है वी जड़ा है यह तो माल लेंदा है कि तु आदे माल रेट चीपेच के दखा आप उस लेंदा है ताकि प्रॉफिट कटा लिए टाक्स बचा लिए तो इनु केंदे है बनला बेसिकली प्रांस प्राइसिंग और आम्स ल साइंड तो इसारे ड्वार्स प्राइसिंग अग्रीमेंट्स सुन दे जरे टाक्स पर एंदे विच साइन हो जानदे है कि अन्ना टैक्स देना ही देराशान हो है ना तो अल्टिमेटली ओ दो डिश ननु को छह रहन-ठी तो यह पेनिपेट जानता है यह सारा सिस्टम जान है इस आल अबाउट टाक्स अवाइडेंस एना टाक्स अवाइडेंस स्ट्राइजी कर दी है इन और टो इंशूर के टाक्स काट को कर लेना है ठीक है पेरा कुछ की टर्म दें कंसेप्शन फिसकल पॉलिसी सिटी फानांस रैंकिंग्स रिलीज कित्या गई है सिटीज नो भी उनना टी फानांसिंग दी की सिचुएशन आगी है वेदर अर्बर लोकल बॉड़िस को ले पैसा है नहीं है केड़ी कैटेगरीज पाया जावे इनों मोहुआ ने लॉंच किता है तो याद रखना है मोहुआ ठीक है मिनिस्ट्री ऑफ हाउजिंग अर्बन लेट से दसलागतर पेदी राइट यह तुसी जमीन करें ती सी दो हजात तेन देविज लेट से तुसी जमीन के तरी पजाह यार पेदी थाओं लुपी ना वह प्यापिटल गेंग की होगा अपिटल गेंग इस नौट इक टू टैन माइनस 0.5 नहीं यह कैपिटल गें नह इंफलेशन इंडेक्स टें तो 50 विल बी मल्टिप्लाइट बैटें तो कि इंफलेशन विदा हुंदी रहे ना सालना ची करना कैपिटल गेंट नहीं होगा तो इत विल गाम आउट भी फाइब लाग एड प्रेजेंट इंफलेशन नूँ कंसिडर करके और प्रटिकलर एसे अगरेशन समझ में आई एस सब्सक्राइब लिए चाहा इंडेक्स इंडेक्स हों इंडेक्स इंडेक्स होगें लिए चलो जी लैट्सपो फॉर्दर आगे चलते हैं हम आप मार्केट इंट्रिप्टो एसेट्स तो यार्यूरोपियन पार्लिमेंट ने लौपास करता जिनन आप मार्केट इंडेक्स लेजिस्टेशन फॉर्ट इस प्रवाइडर्स एस वेल अस पॉन्यूमर प्रोटेक्शन देपर काम करेगा बहुत ही ज्यादा इसा रहा सारा इस चीज़ा देखने लिए तो क्रिप्टो एसेट्स की हुंदे है इस अबनू पताई है वाट इस एक होएगा हले सिरफ एक क्रिप्टो करणसी जानकी वह सारी चीज़ां देलाग्ट होएगा तो नो कॉश्चन सिंपल पर चाह साकता है कि मिका के रीसेंट्टी पास किता है यूरपेज यूनिया याद कर लो बस काम की होएगा क्रिप्टो एसेट्स ती रेगुलेशन करता है चलो जी लेट्स को फूर्द इंडिया देविच रेगुलेशन और क्रिप्टो एसेट्स दे उपर की चीज़ है कि यह को आर्बेज ने दोजार नीजी कहता सिगा कि क्रिप्टो कॉइंस नूं होल्ड करना ट्रेड करना इलीगल है और दस लग तक दा फाइन लग सार्द है सुप्रीम कोड ने लेकिन इस आर्बेज दे बैन नो लिपाए करता सिगा वेरी गुड उस तो बाद 2000 वाई दे विच अटी पसंट टैक्स लगाता सरकार ने कि जो भी वर्चुल एसेट दी ट्रांसफर करेगा और ती पसंट टैक्स होएगा और डेफिनेटली जिन्यावी कि चलो यार खतम नहीं हो रहा था थी पसे टैक्स लगा और पैसे जड़े है उन्हें ना इक यूएस दा बैंक सीगा सिलेकॉन वैली बैंक बड़ी न्यूस चरहा अल्टिमेटली ओहो बैंकरन सिचुएशन दे विच जान लगया सिगा बैंकरन सिचुएशन उन्दी है यह बहुत ही यूजलेसली कम कर रहे है ठीक है पूरे एक्रोनामिक सिस्टम नों डेंजर चेपा रहे है लेकिन फिर भी चली जा रहे है वह जी वह बन गया हुँए पोईट्री होगी है तो ऐसे बैंक जो टेकनिकली इंसॉल्मेंट है एकॉनमी के लिए मड़े हैं और यह कैसे हैं कि जो बंद भी नहीं होए अभी तक और गवर्मेंट की सपोर्ट पर रडाय कर रहे हैं और यह ऐसे बैंक्स को हम जॉंबी बैंक्स बोलते हैं यह इसी वजा से न्यूज में था विकॉज आप इस पर्टिकलर यह नो प्रॉब्लम जो सिलिकॉन वैली बैक्स में द रेमिटंस इंडिया जांगे तो डॉलर इंडिया जांगे टॉलर इंडिया जांगे इसे बाड़े बैनिफिट्स रहे फेंट लिए तो अगं पैसा जड़ो इंडियों रिप्रेदेट बैक इंटो इंडिया वगस्त्व 202 आपे दिरेक्ट अनी मडिटन वाइन डिके बीव पैसा इंडिया बार पेज रहे है उन्हों वापस इंडिया ने विच लेके जाना पहेगा अगर उन्यूटलाइज एक पर मोर दन वानेटी देज तो इस वेरी इंट्रस्टिंग इस प्रेमिटेड ओवर्सीज बाइंडियन रेजिदेंस इंडियन रेजिदेंस इन रिमेंड तो अर्वे ने डिरेक्ट किया कि जो भी इंडिया का पैसा इंडिया का मनी बाहर रिमेट रिपैट्रेट चिया जा रहा है थे कि इंफलेशन यह ओं इंफलेशन हों दिया जड़ी काट दियो ही नहीं है कि इस टिकिंग लांगर दन एक्स्पेक्टेट तो फॉल तबाद इ इनने स्टेप्स लैंग तो बाद भी रिडिउस नी हो री ठीक है तो दिस इडिया उप्ट या पानी कि ला पहलती वेज होगे ना अपने होगे ना सुमीट पहलती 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 है होई गे देखो चाठ़दने फट्टे अपन कुछ नहीं यहागा यहां कोई चीज देखी जांती पहले पेपर चाहिए पेपर में तो एक क्वोश्चन आ जाए वही बल्ले बल्ले होगा था काम पेजारी देखा था इसको प्राइमरी मार्केट था पता ही आई प्यो हो गया इसारा प्राइमरी मार्केट इस और बाउट इस टॉक्ट इस टॉक्ट ट्रेडिंग उन्दी है तो अल्टिमेटली एक फैसिलिटी बनाई गई है विच इस कॉल टी इन आस्वा एप्लिकेशन सपोर्टेड ब्लॉक्ट अमांट लाइक फैकेंटी तो ट्रेंटी मार्केट ब्लॉकिंग अफ़न्स फॉर ट्रेडिंग इन सेकेंटी मार्केट दू यू प्याइए विच्दी होगा थे आस पाल लाइक लिकी पिसलिटी बैक अटीए अप्लिकेशन सब्सार्टेड बाउक्त ओंड इस प्रेडिंग इस वेसंविट बनॉक्ट्ट अप्रिटिचि इन देजिए है कर दो फेसलिटित बाउट तुरुकिंग इस तो तॉपिक में समझ नहीं आ रहा रहा है कि इस फंड ब्लॉक हो जाते हैं कि प्रस्ट फंड लॉक हो जानते हैं चलो चेक दिस आउट ठीक है उसके बाद मैं इसको करता हूं प्रस्ट ब्लॉकिंग से केंड़ी मार्केट अगर कोई कुछ हो रही है कोई क्लाइंट कर रहे है तो ओधे फंड ब्लॉक कर देते जानगे जरोदा दे उपर मेरा काउंट है गया है ना मेरे जरोदा दे विच्कुल फंड कोई है राइट तो यह फंड यह है मैं यूज कर सकता है अगर मैं एक फ्रॉड्लेंट ट्रेटर है अगर मैं एक गड़बड वाला ट्रेटर है और मैं मार्केट दे बिच मैनुपलेशन करता है या कुछ हैं से भी नूब बढ़ा चालता है तो से भी कैन आस्क जरोदा टू ब्लॉक माइफ फंड समझा गया कि नहीं आइड आइड ऑप टिक है सो बेसिकली इस टू एंशोर के मैं कोई जिवें शॉट सेलिंग कर दें कुछ फिटर शॉट सेलिंग इदा लीगल और तो इस फंड नू ब्लॉक किता जा सकता है और देफिनेटली अच्छी फेसिलिटी है बिकॉस अल्टिमेटली आस्पा इस बोइंशोर के फ्रॉड लेंट रिपोर्टिंग इन वो सारी चीज़ा नहीं हो इमिजेट अन ब्लॉकिंग अगर इन केस अमेंबर जड़ा है तो इमिजेट अधी अन ब्लॉकिंग हो जोगी बट मैंनों लागता है कि इस इस अगॉड आइदेश प्रिक्टिक्लर इन से करेदा लाइब केंट्री मार्केट करेदी मार्केट ओगी जो थो कार थे पैसे अवरू इच्छ गया है और दूबाद कार जो थर्ड़ान्ट रिक दी हो सारी से कर्ड़ी मार्केट होती है इस प्रिजिए पर ना कुछ चीज़ा है फिर आप ESG एंवार्मेंट शोशल गवर्नेंट्स डिस्लोजर रेटिंग इन्वेस्मेंट इस जी ते उपर बहुत जादा पॉक्कॉस है से भी दा के आज आ रहे है के चुट भी लाइक लिए एस जी इसर्टिफाइड यानगी कमपनी एंवार्मेंट ली की कार दी है कंपनी सुसाइटी नहुं के घाति है त्र नमा सोशल की कहने हैं इस इन्वाप्र गवर्नेंट नमा कॉर्परेट गवर्नेंस मॉडल है जो से भी प्रमोट लिए को रखरा रहे है इंधिस प्रोवाइडर करते हैं इंडेक्स प्रोवाइडर स्कुर्पडी इस एशे वाट ने सी प्राइबिट प्राइब क्या जा जाते हैं पर इंटर्चेंच-टी तर्चेंच-डी तादार वाथे जा टीक है नाश्टल पेमेंट कॉर्परेशन ऑफ इंडिया कह रही है कि इंटर्चेंज पीस लगाई जावे मर्चंट यूपे ट्रांजेक्शन दें अंदर एप्रिल वां तुदॉजन की तो बहुत देंजिरल हो जुगा टीक है तो इंटर्चेंज पीविल नॉट भी अप्लिकेबल बटेंग टू बैंक अकाउंट बेस यूपेमेंट टू पीर इनना विच नहीं होगी वाला जो आपका कर रहे हो नहीं होगी लेकिन मर्चंट बैंक जड़ा है क्यूर कोड़ प्रोवाइडर थे एक्वाइर है एन मतलब हुंदा ग्रीन टेपॉजिट मतलब देपॉसिट इसमें यह होगा कि जो भी रैगुलेटेटिट इन्टी इस हैं बैंक्स हैं जो अगर वह कहते हैं कि आप हमारे बैंक में डिपॉजिट करो और वह डिपाजिट का पैसा हम लून ग्रीन में देंगे तो एक बॉसे ब बन जाए बैंक्स की तरह से जो यह बोले कि सब्सक्राइब जैसे ग्रीन बॉंड्स है जो कंपनीज लेके आती है वैसे यह ग्रीन डिपॉसिट हो गए जो बैंक्स लेके आएंगे फिर अग्रीन शू ऑप्शन एप्शन बेसिकली यह है कि कई वारी ना अब ओवर अलॉटमे बिच सौ शेर बेचने से लेकिन सौधी जगह दें एक सो बीच शेर बेचे गए तो उनों ग्रीन शू ऑप्शन कहें दे कई पर आई प्यों बहुत ज़्यादा चाल जनता है तो पिर एडिशनल शेर भी उसी बना लेने उन्हों ग्रीन शू ऑप्शन कहें दे है शूरटी शूरेटी बांड से पता ही है यार कि बॉन्द है एक बहुत को सिप्रांट देना नहीं है ठीक है चाइनीज बाल पॉलसी बेसिकली की है सब बोस और सु नहीं इमकद साउं करेंद घेना लोगों के बारे में जिनकों नहीं पता है वह सी-सपा screening आए कैसे पता चले उन लोगों के बारे में जिन वहीं की तैंट करने है देखो आज भी लोग जिरओदा दो डुपर रहा है यह आप्स बाद चुकी है जिडिया कि ओनलाइन ट्रेडिंग चाल दिया है लेकिन आज भी बहुत इसटादे ट्रेडर्स रहेगे जड़े ऑनलाइन ट्रेडिंग नहीं विगा देते हले भी फिजिकल फॉर्मेंट ची ट्रेडिंग करते हैं एल्द लोग जड़े हले फिजिक फिर लोग यहां पर क्रीद लेंगे प्राइस को अमरण शेयर को प्रीद लेंगे यह सोचके कि इसका प्राइस नीचे जाएगा और जैसी मीचे जाएगा तब यह बेच देंगे तो यह इसको शॉर्ट सेलिंग बोलते हैं यह बहुत ही डेंजरस होता है यह थोड़े टाइ में आए थी अब यह नहीं आ गई है इसमें इंपोर्टन यह है आपके लिए चार्ट यह चार्ट दरूब देखना है अब देखी लेने हैं देखो 2016 इंडिया एक्सपोर्ट करना शुरू करता है अगर आपका गल करिये तो दो फाही तैदेवेच अबराल ट्रेट डेफिसित इंडिया था एकसो बाई टॉल्यून डॉलर दा ठीकलाथ था था तो दो सोच्याट माइनस इकसो चाली करोंगे था एकसो बाई अजुका यानकि गूर्ड देवेच जेड़ा टैफिसित है ठीक है ऐंसर प्लस है आपने हुआ है इंडिया दे फॉरंड पॉलीजी नो तुषी फॉरंट रेड देख्टो तो सर्विसेस ने विच वमेशा हमेशा पॉज़ें हुनदे ट्रेंट विच थे नेगिटिव नूओ जो दो आपकर कर दे आपने को ले एकसोटवाई बिलियंड डॉलर ना ट्रेड डेफिसित आजा दा स्वाइब यह बिल्कुल ऐसे याद रखना है अब ये भी देखना है कि टार्गेट एकस्पोर्ट टार्गेट क्या लगाया है दोधा तीस तक दो ट्रिलियंड डॉलर यानिकि अपने को तो जादा इंपोर्टिंग नेशन इहे हैं एंड सबदेर एक्सपूर्टिंग नेशन इहे हैं तो याद रखने हैं जादा इक है बहुत ज्यादा इंपॉर्टन आगा तो यह सारी पॉलिसी आ जाए हैं फिर अदुबार ट्रेइट फैसिलिटेशन इंद इस और दुशन तो तो बाकी देखेंगे कल यहां से हम शुरू करेंगे 2023 3.5.2 89 pages हम complete कर चुके हैं मैंने आपको वादा किया था मैं 40 page आपको complete करा दूँगा तो वादा तो वादे तो हम बहुत करते है ठीक है यह हो गया चालिज ठीक है मंजीत कर लेंगे यार यह तो तीन दिन में complete कर देंगे आपको आज 40 कर लिए गल भी 40 कर लेंगे 80 pages तक पचा देंगे गेंगे चलो थेंक यू सो मॉच बेस्ट आफ लग ऐसे टेंशन ने लेनी पड़ाएगी बिल्कुल भी ठीक है इसे इसी विरीजी होके पर देना है कि चलो कोई बात नहीं पर ही है को जाएगा चलो ओके